नमस्ते पिंकी भेज रेसिपी में आप सब कस्वागत है आज मैं काजू कटली बनाने जा रही हूँ मेरे वीडियो को अंतक देखिए अगर मेरे रेसिपी आपको अच्छा लगे तो घर पर जरूर ट्राइ करें और आपको कैसा लगा कमेंट बक्स पर जरूर बताए तो आए यह सूरी करते हैं यहां पर मैं एक कटोरी काजू यूज करने जा रही हूँ एक ब्लेंडर जा ले लेंगे इसको हम फाइन पाउडर बना लेंगे काजू को यह पाउडर बनके रेडि हो चुका है अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे इसको हम साइड में रख लेंगे इसका एक चासनी त्यार कर लेंगे चासनी के लिए जितना हमने काजू लिया था उसके आधा कटोरी यहां पर मैं चीनी ले रहे हूँ और उसे हिसाब से आधा कटोरी पानी ले रहे हूँ इससे हम चासनी बनाएंगे चासनी बनाने के लिए ग्यास को मीडियम फ्लिम पर ओन करके एक प्यान को गरम कर लेंगे हमने एक कटोरी काजू यूज किया था उसी ही सबसे उसका आधा और उसे थोड़ा कम चिनी यहां पर हम ले लेंगे जितना चिनी उतना पानी हम यूज करेंगे एक तार चासनी हम त्यार कर लेंगे ग्यास को मीडियम पर हम रख लेंगे इसमें उबा लाने लगा है अब हम इसको तोड़ा सा चला लेंगे और चेक कर लेंगे नहीं हुआ है यह एक तार आने लगा है अब ग्यास को स्लू कर लेंगे और काजु का पाउडर हमने किया था इसका हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसको थोड़ा सा गाड़ी कर लेंगे ग्यास को धेमी कर लेंगे तोड़ी से गाड़ी होने लगी है अब हम इसमें एक टेबल स्पून घी को आड़ कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसके चारों और से निकाल लेंगे हम अब ग्यास को आफ कर लेंगे अब हम इसको बटर पेपर में डाल लेंगे और थोड़ा सा थंड़ा होना के लिए छोड़ देंगे अब हम इसको अच्छी तरह से बटर पेपर से गूत लेंगे थोड़ा सा इस तरह से इसको हम 2-3 मिनित के लिए इस तरह से गूत लेंगे इसको हम अच्छी तरह से गूत लिया है प्लेट लेंगे इसके उपर थोड़ा सा घी को लगा लेंगे इसको हम इस प्लेट के उपर रख लेंगे बेलेन में थोड़ा सा घी को अपलाई कर लेंगे इसको अच्छी तरह से स्प्रेट कर लेंगे ज्यादा मुट्टा ज्यादा पतला नहीं करेंगे अब हम इसके उपर यह सिल्वर का फॉइल लगा लेंगे अब हम इसको कट कर लेंगे देखिए काजु कटली बनके तेयर हो चुका है काजु कटली बनके तेयर हो चुका है अगर मेरे रेसिपी आपको अच्छा लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजी और पास में जो बेल आइकन है उसे क्लिक कीजी ताकि मैं जब निव रेसिपी अपलोड करेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन तुरांत पहन मेरे वीडियो को अन तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद